कि भगवान श्री राम स्वयं जाते हैं और केकई मां से कहते हैं, मां राम का यश हो ऐसा कार्य आपको करना होगा, और राम के यश प्राप्त करने में अगर आपको अपयश होता है तो मां होने के नाते इतना बड़ा त्याग आपको करना पड़ेगा, जिसका विषय मैंने कल समझा दिया था, क्योंकि आज भी समय कम है तो हमें आज आगे बहुत आगे तक जाना है, इसलिए इसको शॉर्ट में कह रहा हूं, बहुत कम में कह रहा हूं। फिर वो केकई मां तैयार होती है कि जो मेरा राम कहेगा, जो मेरे राम के लिए सुंदर हो, इसके लिए चाहे मेरा खुद का बेटा मुझे मां न कहे, इसके लिए चाहे मेरा खुद का सुहाग उजड़ जाए, चाहे इसके लिए मैं अपयश की पात्र बन जाऊं, अपयश की भाजन बन जाऊं, चाहे इसके बाद इतना बड़ा अपयश हो कि विश्व में कोई अपनी बेटी का नाम केकई न रखे, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर इससे मेरे राम का सम्मान बढ़ता है तो मैं अपने राम के लिए अपना सर्वस्व कह सकती हूं, कर सकती हूं, जो मेरा राम चाहे। तो केकई मां ने राम के सम्मान को बढ़ाने के लिए इतना बड़ा त्याग किया। और आज तक इतिहास गवाह है, दो नाम हिंदुस्तान में दोबारा कभी नहीं रखे गए। एक केकई कभी नहीं आई और एक मंथरा कभी नहीं आई। ध्यान देने योग्य बात यह है बंधु, जो राम से विद्रोह करे समाज उसे स्वीकार नहीं करता, जो धर्म से विद्रोह करे समाज उसे स्वीकार नहीं करता। इसलिए इस देश में उन्हीं लोगों का सम्मान हुआ है जिन्होंने राम को स्वीकार किया है, जिन्होंने धर्म को स्वीकार किया है। सर्दी हो चाहे गर्मी हो, कितनी कठिनाइयां आई हो, फिर भी डटे रहते हैं, क्योंकि हमारी जो श्रद्धा है, हमारा जो विश्वास है, वो अलौकिक है, दिखावा नहीं है, बिल्कुल भी दिखावा नहीं है। और ये नया नहीं है, पुराना है, पुरातन है, जब से सृष्टि है तब से है। तो मेरे बंधु, केकई माँ ने स्वीकार किया। फिर वो मंत्रा आती है। एक प्रसंग आता है कि जब मंत्रा कहती है कि आप राम की जब चर्चा होती है, राम राज्याभिषेक की चर्चा होती है, तो मंत्रा केकई को कहती है कि राम को छोड़ के और राम की मां को छोड़ के दुनिया में कोई सुखी नहीं है, सिर्फ वही है। तो केकई उन्हें डांटती है कि मेरे लिए इससे बड़ी बात नहीं हो सकती कि राम को राज्याभिषेक होगा। केकई ने जब यह संदेश सुना तो अपना नौलखा हार उस मंत्रा को दे दिया। इतनी खुश थी केकई। लेकिन एक प्रसंग आता है, देवियों के आंसू बहुत अच्छे होते हैं। आप याद करिए जितनी देवियां यहां बैठी हैं, कितनी जल्दी आंसू आ जाते हैं, कितनी जल्दी आते हैं कि नहीं। हमारे पड़ोस में कोई व्यक्ति रहता है, उस पड़ोसी का कोई रिश्तेदार मर गया, ये उस पड़ोसी के साथ गए और वहां ऐसे रो रहे हैं जैसे इन्हीं के घर का कोई था। घर वाले कम रो रहे हैं, ये ज्यादा रो रहे हैं। अब घर वाले पूछ रहे भाई इतना क्यों रो रहे हो, ये बुजुर्ग थे। अरे नहीं, और ऐसी ऐसी कहानी बता के आ जाएंगे जो इन्होंने कभी सुनी नहीं, उसने कभी किया नहीं। देवियों की आंसू की जो शक्ति है बड़ा गजब की है। केकई ने डांटा, वो बड़ी जोर जोर से रोने लगी, मूर्छित होने का ड्रामा करने लगी, दिखावा करने लगी। अब तक केकई पे असर नहीं हुआ इसकी बात का, लेकिन जब वो रोने लगी, मूर्छित होने लगी, मूर्छित होते होते कहने लगी कि मुझे क्या स्वार्थ है, माँ राजा की माँ होगी तुम, मैं तो दासी की दासी रहने वाली हूँ, मैं तो माँ रानी बन नहीं जाऊंगी। मूर्छित हो ऐसे कर रही जैसे मूर्छित है, और सारी बात कह दी जो बहुत जल्दी घर कर जाए, त्याग वाली बात है। और ऐसी बातों में देवियां बड़ी जल्दी बहक जाती हैं। सबसे विचित्र बात क्या हुई कि उसको होश में लाने के लिए केकई मंत्रा का स्पर्श कर रही है। और स्पर्श एक ऐसी प्रणाली है कि आप जिसका हमारे यहां हाथ नहीं मिलाते एक दूसरे से। हमारे यहां क्या नियम है? हाथ जोड़ के प्रणाम करने का, हाथ मिलाने का नहीं। हमारे यहां हाथ नहीं मिलाना है, लेकिन आजकल सब लोग हाथ मिलाते हैं। क्यों नहीं मिलाते हाथ, पूछिए? क्योंकि जब आप किसी का स्पर्श करते हो तो उसकी पॉजिटिव अथवा उसकी नेगेटिव जितनी भी थ्योरी है वो आपके अंदर आ जाती है, प्रवेश कर जाती है।
उसकी जो ऊर्जा, उसकी जो विचार शक्ति है, उसके स्पर्श से आपकी भी विचारधाराएं हिलने लग जाती हैं। इसीलिए हर किसी का स्पर्श वर्जित है। लोग कहते हैं ना संतों को स्त्री का स्पर्श नहीं करना चाहिए या पुरुष का दूर रहना चाहिए, जंगल में क्यों रहना चाहिए? क्योंकि जब स्पर्श करोगे एक दूसरे का तो उनकी विचार कैसे हैं वो तुम नहीं जानते हो। केकई ने जब मंथरा का स्पर्श किया, अब तक प्रसन्न थी राम को राज्य हो रहा है, जैसे ही मंथरा का स्पर्श किया उन्हें फुसलाने लगी, समझाने लगी, तो उनकी जो नेगेटिव थ्योरी थी, विचारधारा थी, वो उनके अंदर आ गई और बह गई। कह दी हाँ बात तो सही करी, इसका क्या स्वार्थ है। और फिर मंथरा ने पट्टी पढ़ा दी महाराज। और कितने गजब की बात है ना, एक रानी एक दासी की बात मान ले, इसका मतलब आप में अपनी सोच है ही नहीं। अच्छी सोच किसी की भी अपना लो, लेकिन बुरी सोच किसी की मत अपनाओ। आप में इतनी सोच होनी चाहिए, समझ होनी चाहिए कि कौन अच्छा है कौन बुरा है। सबकी अच्छी सोच अपनाओ आप, बुरी नहीं। क्या बोलना पड़ेगा? जोर से बोलना पड़ेगा, और जोर से बोलना। अच्छी सोच अपनाओ। तो केकई ने सिखा दिया क्या करना है, दशरथ जी आएंगे, पहले राम के शपथ दिलाना, फिर ये सब बात मानना। और हुआ भी यही। यहां पर दशरथ जी से भी एक त्रुटि हुई कि जब दशरथ जी को पता चला कि केकई कोप भवन में है, तो दशरथ जी हमेशा अपने गुरुजी से पूछ के हर काम करते हैं, लेकिन जब पत्नी कोप भवन में है, वो भी राज्य अभिषेक के समय, तो अपने गुरुदेव के पास नहीं गए। अगर कोप भवन में है ये बात वो गुरुजी को बता देते तो गुरुजी कहते अभी मत जा, सुबह राज्याभिषेक हो जा, उसके बाद चला जाइए, जो होगा देखेंगे। अभी भी ऋषिया के गुस्से में बैठी है तभी भी गुस्से में होगी, पहले काम तो होने दे। लेकिन नहीं गए गुरुजी के पास, नहीं गए और देवी के पास चले गए। और अपनी पत्नी के पास जाके लगता ही नहीं कि ये राम के पिता हैं, ऐसे लगता है एक साधारण पति है जो अपनी पत्नी को मनाने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसे ऐसे शब्द कह रहे हैं जो शायद अब हम लोग तो विचारधारा से क्या कहें कि कैसे पत्नी से कह रहे हैं, केकई से कह रहे हैं, तुम कहो तो किसी को राजा बना दूं, तुम कहो तो किसी राजा को भिखारी बना दूं, जिसने तुम्हारे ऊपर कुदृष्टि डाली हो उसकी आंख निकाल लूं, बताओ किसको क्या सजा देनी, जो तुम कहो मैं वही करूंगा। राजा तो जो न्याय होता है, वो जो धर्म कहता है वो करता है। रानी के कहने से राजा करे, इसका मतलब है वो धर्मप्रिय नहीं है।
लेकिन वहां दशरथ जी कह रहे हैं जो तुम कहोगी वही मैं करूंगा, बोलो करना क्या है फिलहाल। तो वो फिर राम जी की शपथ दिलवाती हैं और राम जी की शपथ दिलवाकर कहती हैं कि आप ये वचन दो कि जो मैं मांगूंगी वो आप मुझे दोगे। देवासुर संग्राम में केकई देव महाराज के साथ थी युद्ध करने, तो दैत्यों ने इनका रथ तोड़ दिया था, इनके वो रथ के पहिए की कील निकल गई थी। तो केकई इतनी, अब क्षत्राणी तो है ही, पर योद्धा बहुत बड़ी है। अगर ये रथ टूट गया, पहिया निकल गया तो महाराज युद्ध हार जाएंगे। ये सोचकर केकई ने अपनी उंगली डाल दी कील की जगह और रथ चलता रहा, युद्ध जीत गए। तो जब बाद में पता चला कि केकई की उंगली की वजह से हम युद्ध जीते हैं, तो कहा दो वरदान मांग लो जो चाहिए। बोले मेरे पास सब कुछ है, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मेरे पास तो सब कुछ। बोले नहीं, जो चाहिए सो मांग लो, जो कहोगे। बोले ठीक है रख लो, बाद में मांग लेंगे जब कभी आवश्यकता होगी। तो आज वो दोनों वरदान मांग लिए, और दोनों वरदानों में क्या मांगा? सुनहु प्राणपति भावत जी का, देव एक बर भरत ही टीका। मांगऊं दूसरे बर कर जोरी, पुरबऊ नाथ मनोरथ मोरी। पहला वरदान मांग रही हूं। पहला वरदान यह है कि जो राज्याभिषेक आपने राम के लिए घोषित किया है वो राम को न होकर भरत को होना चाहिए। राम राजा नहीं होंगे कल, भरत राजा होंगे। ये पहला वरदान है। और दूसरा वरदान दे दीजिए, तापस बेस विशेष उदासी, 14 बरस राम बनवासी। तापस बेस विशेष उदासी, 14 बरस राम बनवासी। दूसरा वरदान है राम को राज्य नहीं, राम को वनवास चाहती हूं, और एक दो दिन का नहीं, पूरे 14 वर्ष के लिए चाहती हूं। दशरथ जी ने पहला वरदान तो दे भी दिया कि भरत को राज्य मिलेगा, लेकिन दूसरा वरदान जब सुना तो महाराज दशरथ जी महाराज मूर्छित होकर गिर पड़े, एकदम मूर्छित होकर गिर पड़े। और राजा सोचने लगे, क्या स्त्रियों पर कभी भरोसा करना चाहिए? जहां पूरी अयोध्या सजाकर मन लगाकर उत्सव कर रही है, इंतजार कर रही है भोर होने का, वहीं केकई ने अयोध्या की खुशियों में आग लगा दी। सब अयोध्या वासियों की खुशियां छीन ली। गयो नार विश्वास, विश्वास चला गया और दशरथ जी महाराज मूर्छित होकर गिर पड़े। परंतु बंधु, जब श्री राम को पता चला तो राम जी दौड़े चले आए और पिताजी की जो दशा देखी, होश नहीं है, बेसुध है और ऐसे ही पड़े हुए हैं, सुध बुध नहीं है। तो केकई मां से पूछते हैं, केकई के भवन में थे, तो ये पिताजी को क्या हो गया? तो मां कहती है पता नहीं क्या हो गया, मैंने तो वरदान मांगे दो, तुम्हारे लिए 14 वर्ष का वनवास और भरत के लिए राज्य, और ये दोनों वरदान देने में इन्हें संकोच हो रहा है, इनको दुख हो रहा है। राम जी के शब्द सुनिए, जितने भी लोग बैठे हैं, भोगवादी व्यक्ति कभी महान नहीं हो सकता, त्यागवादी आदमी ही हमेशा महान होता है। जिसने भोगा है उसे लोग याद नहीं रखते, जिसने त्याग किया है लोग उसे याद रखते हैं। महान त्याग करने वाला होता है, भोगने वाला नहीं होता। जिसने भोगा उसे क्या याद रखे। जब सुना राम जी ने कि मेरे भैया भरत को राज्य मिलेगा तो क्या बोले प्रभु? सुन जननी सोई सुत बड़ भागी, जे पितु मात बचन
अनुरागी।
भरत प्राण प्रिय पावही राजू,
विधि सब विधि
मोसन मुख आजू। मेरा सौभाग्य देखो मां, मां जानती हो इस संसार में कौन सा पुत्र सम्माननीय है? इस संसार में वही पुत्र सम्माननीय है जो अपने माता पिता की आज्ञा का पालन करता है। और मेरे लिए कितनी बड़े सौभाग्य की बात है कि मेरे भैया भरत को राज्य मिलेगा। आज तो विधाता मेरे सन्मुख है, आज विधाता ने मेरे ऊपर बड़ी कृपा करी है। बोलो राधे राधे। गारंटी की बात है।
राम कह रहे हैं कि मेरे भाई को राज्य मिलेगा, इससे बड़ी बात क्या होगी, इससे सौभाग्य वाली बात क्या होगी। आज दो दो गज जमीन के पीछे भाई भाई लड़ पड़ते हैं, रिश्ता तोड़ देते हैं, कह देते हैं जीवन भर तेरे चौखट पर नहीं झांकूंगा। अरे और इतनी वासना, इतना लालच, राम से सीखो। तुम तो दो गज पे मरते हो, राम ने तो पूरी अयोध्या का त्याग कर दिया। मेरे भाई को मिलेगी, मैं तपस्या कर लूंगा। अब आप कहेंगे वो राम थे, हम इंसान हैं। टेंशन मत लो, हम उसी राम की संतान हैं। हमारे बाप के जैसे लक्षण हम में जरूर आने चाहिए। कौन कहता है वो लक्षण हमें नहीं आ सकते? जिसने एक्स्ट्रा ले ली वो साथ नहीं लेके जाएगा, जिसको कम मिली है वो कम को भी साथ नहीं लेके जाएगा। तेरा भाग्य अच्छा है तो उससे ज्यादा कर लेगा, तेरा भाग्य बुरा है तो उतना भी ले ले वो भी खत्म कर लेगा। सब कुछ तो डिपेंड है तेरी किस्मत पे। दुर्भाग्य है कि हमारा राम, हमारा चरित्रवान जो राम है वो हमारे जीवन में मॉडल नहीं बन सका, हमारा वो हमारा रोल मॉडल नहीं बन सका। लालची लोग, भोगी लोग हमारे रोल मॉडल हैं। राम से सीखो त्याग किसको कहते हैं। वो एक दो घर का मकान नहीं था, कमरे का मकान नहीं था, वो एक गांव नहीं था, वो पूरे सृष्टि का जो यहां पर है पृथ्वी पे, उस समय पूरा ही भारत था। इतना बड़ा सम्राट राजा अयोध्या का, उसका परित्याग कर दिया कि नहीं मैं जाऊंगा, कौशल्या मां से मैं आज्ञा लेकर आता हूं, विदा मांग कर आता हूं। कौशल्या मां के पास पहुंचे और जब कौशल्या मां को पता चला कि मेरा पुत्र वन को जा रहा है, राम जी ने यह नहीं कहा कि केकई ने वरदान मांगा है, राम जी ने नहीं कहा। आप यकीन नहीं करेंगे ना इस बात पे, राम जी ने कहा ही नहीं कि मुझे बन जाना है। के बन जाना ये तो कहा, लेकिन नहीं कहा कि केकई ने वरदान मांगा है। ये सुमंत के पुत्र थे, उन्होंने बताया, सचिव सुत कारण गयो बुझाए।
प्रथम बार श्री Priyakantju मंदिर में श्री कृष्ण जन्माष्टमी महोत्सव। आओ चलें श्री Priyakantju मंदिर वृंदावन, जहां अवतरित होंगे हमारे आराध्य भगवान श्री कृष्ण।
श्री कृष्ण जन्माष्टमी महोत्सव के उपलक्ष्य में श्रद्धेय श्री Devkinandan Thakur Ji Maharaj के पावन सानिध्य एवं विश्व शांति सेवा चैरिटेबल ट्रस्ट के तत्वाधान में शांति सेवा धाम वृंदावन मथुरा में आयोजित 108 श्रीमद् Bhagwat Katha का विशाल आयोजन 18 अगस्त से 24 अगस्त 2016 तक दोपहर 3 बजे से शाम 6 बजे तक एवं 25 अगस्त को श्री कृष्ण जन्माष्टमी महोत्सव का सीधा प्रसारण रात्रि 9:30 से रात्रि 1 बजे तक केवल आस्था चैनल पर। आप सभी भक्त इस भव्य कार्यक्रम में यजमान बनने का पुण्य लाभ प्राप्त कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 0735111221।